Namaskaar Dosto, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने Facebook account को deactivate kaise kare. अगर आप भी अपने Facebook account को deactivate करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। हेलो, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं aryantalk. तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, हम आ गए अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर और कंप्यूटर स्क्रीन पे आने के बाद सबसे पहले आप अपना फेवरेट ब्राउज़र ओपन कर लें। और यहाँ पे हमने अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है और then address bar में टाइप करना है facebook dot com और इंटर प्रेस कर देना है। Then आपके सामने facebook का होम पेज ओपन हो गया है और आप यहाँ अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लें। तो यहाँ पे मैं अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डालकर Facebook account को लॉगिन कर लेता हूँ और ये हमारा Facebook account ओपन हो गया है। आप देख सकते हैं ये हमारा Facebook प्रोफाइल है। और उसके बाद आपको अपना Facebook account को deactivate करना है। तो Facebook account को deactivate करने के लिए आपको क्या काम करना होगा, आपको जाना होगा यहाँ पे एक एरो का साइन होगा, इस एरो के साइन पे आपको क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे सेटिंग्स एंड प्राइवेसी के ऑप्शन पे जाना है और then फिर से सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही सेटिंग्स के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जनरल अकाउंट सेटिंग्स का विंडो ओपन होकर आ गया होगा। अब आपको your Facebook information पे क्लिक करना है। तो हम क्लिक करते हैं your Facebook information पे। इस पे क्लिक करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पे your Facebook information का विंडो खुलकर आ गया है। अब आप थोड़ी नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे देखेंगे डीएक्टिवेशन एंड डिलीशन का एक ऑप्शन नजर आएगा, जहाँ पे टेम्पोररी डीएक्टिवेट और परमानेंटली डिलीट your account कर सकते हैं। तो आपको व्यू पे क्लिक कर देना है। व्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक विंडो खुलकर आया होगा और जहाँ पे लिखा हुआ है deactivate account, this can be temporary, यानी कि ये टेम्पोररी में आप डीएक्टिवेट कर सकते हैं। Your account will be disable and your name and photos will be removed from most things you have share. You will be able to continue using Messenger. यानी कि इसका कहने का मतलब है कि आपका अकाउंट टेम्पोररी डिसेबल कर दिया जाएगा और आपका नाम और फोटोज भी रिमूव कर दिया जाएगा जो आपने शेयर किया है, और आप चाहे तो मैसेंजर पे आप यूज कर सकते हैं। तो खैर यहाँ पे हम इसको डीएक्टिवेट करना है हमें अपने Facebook account को, तो हम डीएक्टिवेट पे क्लिक करते हैं और कंटिन्यू टू अकाउंट डीएक्टिवेशन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको रीजन देना है कि किस वजह से आप अकाउंट को डीएक्टिवेट कर रहे हैं। तो this is temporary I will be back, यहाँ पे बहुत सारे हैं तो मैं यहाँ पे this is temporary I will be back पे क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पे फिर से एक विंडो खुलकर आया है जहाँ पे this is temporary I will be back का मैंने रीजन दिया है और मैं इसको लॉग आउट पे क्लिक कर देता हूँ। Would you like to log out instead of deactivate your account, तो हम इसको लॉग आउट पे क्लिक कर देते हैं।
जैसे ही मैंने लॉग आउट पर क्लिक किया तो हमारा अकाउंट जो है डीएक्टिवेट हो चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने Facebook account को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटे के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।